स्वागत है हकीम साहब आपका बहुत धन्यवाद जी आपका हकीम साहब बात करना चाहेंगे दर्द को लेके इस बारे में जितनी बात की जाये तो कम ही होता है क्योंकि दर्द की पेशेंट हर घर में है और अगर पांच मेंबर हैं तो पांचों को दर्द की शिकायत रहती है और इतनी painful उनकी पूरी जिन्दगी हो जाती है कि दर्द भी है, सूजन भी है, पैरे रख नहीं पा रहे हैं, दूसरे के सहारे बैट से उठते हैं, बैटते हैं, यानि कि खुद अपना कारे नहीं कर पाते हैं, तो ये जो इस वक्त का हमारा lifestyle चल रहा है और जो लोग इतने ज परिशान हो गए हैं दर्द को लेके, तो उनके बार में आप से जानना चाहूंगे, देखे ये दर्द जो है, एक उमर में आता जरूर है, और दो तीन बार आता है, पूरी उमर में दो तीन बार आता है, और इसकी उमर है 40 या 40 प्लस, किसी को अब उस से पहले भी आने में और ये वो दर्द नहीं है जो अच्छा नहो सके, लेकिन इसमें जो दवा आप लेते हैं, हम लेते हैं, वो उस वक्त को दर्द को दबाने की दवा लेते हैं, दर्द के दबाने की दवा ऐलोपैटिक लेते हैं, कि दर्द को दबा दे हैं, एक ऐसी भी दवा आती है जो दर्द को भगाने की दवा होती है समझ लें आप इस बात को दो ही दवा होती है दुनिया में दो तरह की दवा दर्द को दबाने की या दर्द को भगाने की अब अक्सर दर्द को दबा दिया जाए तो वो दबा रह जाता है पिर नहीं होता हफ्तों नहीं होता महीन रोज वो इटियाताता है, तो कोई ऐसा दर्द हो जो दबाने की दवा से न जाता हो, तो दर्द को भगाने की दवा भी है, युनानी में, अब वो क्या है? वैसे तो सेकलों, हजारों नस्खे हमारी जिन्दगी में आए और लोग बताते हैं और हम भी बताते हैं लेकिन जो सबसे कामियाब नस्खा मैंने अपने जीवन में पाया वो पाया गौन्द सिया गौन्द गम को कहते हैं और सिया काले को कहते हैं काला गॉन भी कह सकते हैं इसे आसान जबान में लेकि सबसे ज्यादा परिशानी ये हो गई कि जब से मैंने बताना शुरू किया पहले तो सब जगा असली मिलता था अब सब जगा नकड़ी बेच रहा है क्योंकि ये कीमती गॉन्द है 15-16 रुपे का एक ग्राम आता है हम बज एक रुपे का सो ग्राम दस रुपे का सो ग्राम आता है लेकिन ये जो गॉन्द सिया है ये 15-16 रुपे का सिर्फ एक ग्राम आता है और ये एक दिन का इलाज है आदा गिराम सुबह नाश्टे के बाद खालें आदा गिराम शाम को और खाना आपकी मर्दी पर कैसे खाना है गोलियां बना के खालें ये राव माटरियल है या कैपसूल खाली में भर के खालें या इस शहेद में मिला के खालें जैसे भी आप खाना चाहो खालो और पांच दिन सबर करो यह पांच-छे दिन के बाद फाइदा शुरू करता है और यह जो गौन सिया है अगर किसी को अस्ली मिल जाए तो यह मुद्दतों के लिए आपको अच्छा कर देता है अगर सौ ग्राम भी मिल गया असली तो कैसा भी दर्द हो चाहे घुटनों का हो, चाहे कमर का हो चाहे नसों का हो, चाहे साइटिका का हो चाहे मोंडे का हो, चाहे कोहनी का हो कहीं का भी दर्द हो यह आपको सौ ग्राम भी मिल गया तो अपने खतम होने से पहले आपको दर्से मुक्ती दिलाने की ताकत रखता है बिलकुल